नमस्कार दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो अपना टारगेट है RBSE राजस्थान अध्ययन को कवर करना और आपको धीरे-धीरे इस पुस्तक जो राजस्थान अध्ययन की कक्षा छः से लेकर जो बारह तक पुस्तक है उसको आपको धीरे-धीरे इस क्लास के अंदर आपको रिवाइज करवाया जा रहा है। तो अपने कक्षा छः का निचोड़ पढ़ लिया, कक्षा सात कंप्लीट कर ली, कक्षा आठ को भी कंप्लीट कर लिया और क्लास नाइन को भी कंप्लीट कर लिया। आज अपने स्टार्ट करने जा रहे हैं कक्षा दस, जिसका पहला पार्ट आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो पहले पार्ट से इसकी स्टार्ट होगी कक्षा दस की नाइन्थ जो आपको राजस्थान अध्ययन की बुक है उसके अंदर, इसके अंदर इस क्लास के अंदर आज अपने जो जितनी भी सभ्यताएं हैं ना, सभ्यताएं राजस्थान की प्रमुख सभ्यताएं हैं, राजस्थान का इतिहास था, वो आपने आज अपने इस क्लास के अंदर अध्ययन करेंगे। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करते रहना। ये क्लास राजस्थान के अंदर कोई भी एग्जाम हो, सभी एग्जाम के लिए ये क्लास रामबाण है साबित होगी, क्योंकि प्लेलिस्ट मैंने बना दी है। मैंने प्लेलिस्ट में लिख दिया राजस्थान अध्ययन है कक्षा छः से बारह पुस्तक, तो ये जो है प्लेलिस्ट बना दी गई इसकी अलग से, और वहाँ जाकर आप प्लेलिस्ट से ये सारे वीडियो आप देख सकते हो। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करेंगे, स्टार्ट करना, और रोज शाम आपको ये आठ बजे लाइव क्लास है मिलती रहेगी। तो कक्षा दस की आज अपने पहले पार्ट को अपने स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखिए पहला क्वेश्चन, सन अठारह सौ में सर्वप्रथम राजस्थान के लिए राजपुताना शब्द का प्रयोग किसने किया था? अब सबसे पहले मैं थोड़ी सी सूचना आपको दे देता हूं। अगर कोई साथी इस पुस्तक को खरीदना चाहे तो मैं आपको एक नंबर बताता हूं, अस्सी पाँच सौ अस्सी, अस्सी पाँच सौ अस्सी, बाईस डबल जीरो एक, अस्सी पाँच सौ अस्सी, बाईस डबल जीरो एक। इस नंबर पे आप ओनली व्हाट्सअप मैसेज करके इस पुस्तक का प्राइस पूछ लेना, ऑनलाइन बुक ये मंगवा सकते हो, ठीक है। एड्रेस वगैरह डाल देना और पेमेंट इसमें ऑनलाइन है दे देना। तो आपको इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके आप पूछ लेना, ऑनलाइन बुक आपके लिए मिल जाएगी, ठीक है। कक्षा छः से बारह NANAK CLASSES के नाम से। तो ये राजपुताना शब्द, शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था जॉर्ज थॉमस ने। कर्नल जेम्स टॉड ने अपनी पुस्तक Annals and Antiquities of Rajasthan में राजस्थान या राजस्थान नाम किस वर्ष दिया था? ये दिया था अठारह सौ उनतीस के समय। कब है? अठारह सौ उनतीस के समय। आगे देखो, प्राचीन समय में जांगल देश कौन सा क्षेत्र के अंतर्गत आता था? आपको पता है जो जांगल प्रदेश है वो बीकानेर और नागौर के जो आसपास का क्षेत्र है उसको बोलते थे जांगल प्रदेश। मरु और मरुवार के नाम से कौन सा क्षेत्र जाना जाता था? तो मरु, मरु और मरुवार के नाम से जाना जाता था जोधपुर। कौन सा जाना जाता था? जोधपुर इसको जाना जाता था। अब देखो आगे नेक्स्ट छह नंबर क्वेश्चन आपके सामने, किन जिलों का प्राचीन भाग किन जिलों का प्राचीन भाग समय में सूरसेन राज्य के अंतर्गत आता था, जिसका उल्लेख महाभारत में भी मिलता है? तो ये भरतपुर, धौलपुर, करौली का जो भाग है वो रियासतें थी उस समय, महाभारत के समय इनके जो है जो उल्लेख मिलता है और इनको सूरसेन राज्य के अंतर्गत ये आते थे। भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया तक का क्षेत्र क्या कहलाता है? तो ये क्षेत्र कहलाता है ऊपर माल का। कौन सा? भैंसरोडगढ़ से लेकर बिजोलिया तक का जो क्षेत्र है ना, ये ऊपर माल का क्षेत्र कहलाता है। किस जिले को प्राचीन समय में मांड व वल के नाम से जाना जाता था? तो ये जाना जाता था जैसलमेर को। किसको? किस जिले को प्राचीन समय के अंदर मांड व वल के नाम से जानते थे? जैसलमेर के को जानते थे। डूंगरपुर बांसवाड़ा का क्षेत्र कहलाता है बागड़। क्या कहलाता है? डूंगरपुर बांसवाड़ा का क्षेत्र बागड़ कहलाता है। इतिहास को तीन कालों में विभक्त किया जाता है। अब देखो, इतिहास को तीन कालों में विभक्त किया जाता है। एक है प्राक युग, आद्य युग और ऐतिहासिक युग। प्राक युग में यह युग सृष्टि के आरंभ से हड़प्पा सभ्यता के पूर्व तक था, प्राक युग। आद्य युग, यह युग हड़प्पा सभ्यता के काल से 600 ईस्वी पूर्व तक रहा, ठीक है। और ऐतिहासिक युग, यह युग 600 ईस्वी पूर्व से वर्तमान तक है, ऐतिहासिक युग है। तो सबसे पहले तीन काल थे, प्राक युग, फिर आद्य युग, फिर है ऐतिहासिक युग। ये याद रखने अच्छी तरह से। 1870 ईस्वी में सी ए हैकेट ने सर्वप्रथम कहाँ से पत्थर से बनी पूर्व पाषाण कालीन हस्त कुठार खोजी थी? अब ये चीजें आपको नोट करते जाना है। अब एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते आते हैं, तो ये क्वेश्चन आ चुका है, ध्यान रखना। 1870 ईस्वी में सी ए हैकेट ने सर्वप्रथम कहाँ से पत्थर से बनी पूर्व पाषाणकालीन हस्त कुठार खोजी? तो ये जयपुर और इंद्रगढ़ से। कहाँ से खोजी थी? जयपुर और इंद्रगढ़ से। बी आलचिन ने किस क्षेत्र में पूर्व पाषाण काल के उपकरण की खोज की थी? बी आलचिन ने किस क्षेत्र में पूर्व पाषाण काल के उपकरण की खोज की? ये की थी जालोर के अंदर। कहां पर की थी? जालोर में। किस काल के पत्थर के बने छोटे उपकरणों को माइक्रोलिथ लघु पाषाण उपकरण कहा गया? किस काल के पत्थर के बने छोटे उपकरणों को माइक्रोलिथ यानी कि लघु पाषाण कहा गया? ये कहा गया है मध्य पाषाण काल को। किसको? मध्य पाषाण काल को। भीलवाड़ा के बागोर और मारवाड़ा मारवाड़ के तिलवाड़ा नामक स्थानों से प्राप्त उपकरण किस काल के हैं? भीलवाड़ा के बागोर और मारवाड़ा मारवाड़ के तिलवाड़ा नामक स्थानों से प्राप्त जो उपकरण है वो है नवा पाषाण काल के। कहाँ के हैं? नव पाषाण काल के। राजस्थान में ताम्र व ताम ताम्र कांस्य कालीन अवशेषों के बारे में देखो बताना है। तो देखो कुराड़ा कहाँ पर है? नागौर के अंदर है कुराड़ा, जो सभ्यता ताम्रकालीन है ये। साबणिया व पुंगल है वो है बीकानेर में, और कोल माहौली है ये सवाई माधोपुर में। ये सारी के सारी ध्यान रखना तीनों हैं ताम्र व ताम्र कांस्य कालीन ये अवशेष हैं, ध्यान रखना। आजकल एग्जाम में यही आता है भी कौन सी ताम्रकालीन नहीं है, कौन सी ताम्रकालीन सभ्यता है। तो ये कुराड़ा है, साबणिया व पुगल है और है कोल माहौली है सवाई माधोपुर में।
अब देखो फिर आ गई ये ताम्र वाली कांस्यकालीन नंदलालपुरा जयपुर में है, किराड़ो चितवाड़ी है वो जयपुर में है, पिंड पांडलिया है चित्तौड़ के अंदर। ये ताम्र व ताम्र कांस्यकालीन अवशेष हैं। गणेश्वर सीकर में है, कालीबंगा हनुमानगढ़ में और आहोड़ जाहोड़ ये कहाँ पर है? उदयपुर के अंदर। इसके बाद में बूढ़ा पुष्कर अजमेर में, एलाना जालोर में और मलाह नोह भरतपुर के अंदर है। किस सभ्यता का संबंध लोहा युगीन सभ्यता से है? लोहा युगीन यानी कि लोहा सभ्यता है वो है नोह, एक तो है नोह भरतपुर और एक है जोधपुर जयपुर और एक है रेड टोंक। तो ध्यान रखना जोधपुरा है जयपुर में, एक है रेड टोंक और नोह भरतपुर, ये है लोहा युगीन सभ्यता। और कांस्य ताम्र कांस्य युगीन जो मैंने आपको ऊपर है बता दी है, ये इसी तरह आते हैं आजकल एग्जाम में। राजस्थान में किस क्षेत्र से प्राप्त लोहे के अवशेष भारत में लोहा युग के आरंभ होने की सीमा रेखा निर्धारित करने के महत्वपूर्ण स्रोत हैं? तो वो है नोह भरतपुर से। ध्यान रखना राजस्थान के समय क्या है, लोहे के जो अवशेष है ना भारत में लोहा युग के आरंभ होने की जो समय सीमा है वो नोह भरतपुर से मिले। राजस्थान के किन सभ्यताओं से लोहे गिलाने की भट्टियां और अस्त्र शस्त्र उपकरण बनाने के कारखानों के अवशेष मिले हैं? देखो लोहे गिलाने की भट्टियां और अस्त्र शस्त्र उपकरण बनाने के कारखाने मिले, एक तो सुनारी झुंझुनू और जोधपुरा जयपुर से, इन दोनों से मिले हैं। लोहे की प्रचुरता के कारण किस सभ्यता को प्राचीन राजस्थान का टाटा नगर कहा जाता था? तो ये आपको सभी को पता है, रेड टोंक को। राजस्थान की किन सभ्यताओं से स्लेटी रंग के चित्र मृद भांड संस्कृति के अवशेष मिले हैं? तो विराटनगर जयपुर में, जोधपुरा जयपुर, सुनारी झुंझुनू और नोह भरतपुर से। यहाँ पर क्या इन सभ्यताओं से स्लेटी रंग के चित्र मृद भांड संस्कृति के अवशेष मिले हैं। रंग कौन सा है? स्लेटी रंग। अब अपने पढ़ते हैं कालीबंगा सभ्यता के बारे में जो हनुमानगढ़ में है। यह सभ्यता दृषद्वती व सरस्वती नदी घाट यानी कि वर्तमान में जिसको घग्गर नदी के नाम से जानते हैं, ये हड़प्पा सभ्यता से ही प्राचीन विकसित हुई, हनुमानगढ़ जिले में है। और पंजाबी भाषा में कालीबंगा कालीबंगा का अर्थ है काले रंग की चूड़ियां। अब फिर देखो कालीबंगा सभ्यता के बारे में इसकी खोज कब हुई? उन्नीस सौ बावन में अमलानंद घोष ने इसकी खोज की थी, ठीक है। और इकसठ बासठ में फिर बीबी लाल और बी के थापर ने और एम डी खरे ने इसका उत्खनन कार्य करवाया। तो ये तीन थे, ध्यान रखना, बीबी लाल, बी के थापर और एम डी खरे। इस उत्खनन सभ्यता के पांच स्तर सामने आए हैं। देखो ये क्वेश्चन आया था सीईटी के अंदर कि कालीबंगा के कालीबंगा सभ्यता के उत्खनन में सभ्यता में कितने स्तर सामने आए, तो पांच। ये क्वेश्चन आ चुका है। कालीबंगा की सभ्यता को दो भागों में बांटा गया, पराक हड़प्पा सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता के समय जाना जाता है इसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कालीबंगा के उत्खनन में पांच स्तर के प्रमाण माने गए। अब देखो इसमें प्रथम दो स्तर तो हड़प्पा सभ्यता से भी प्राचीन है, फिर जो तीसरा स्तर मिला है वो हड़प्पा सभ्यता के समकालीन है, और चौथा और पांचवा जो स्तर है वो हड़प्पा सभ्यता के समकालीन है। ये याद रखने पांच स्तर मिले हैं कालीबंगा सभ्यता में।
किस सभ्यता से प्राप्त कब्रिस्तान से एक बच्चे के कंकाल की खोपड़ी में छह छिद्र मिले, जिसमें मस्तिष्क शोध बीमारी के इलाज का प्रमाण माना जाता है? तो ये मिले हैं कालीबंगा सभ्यता से। कालीबंगा सभ्यता के बारे में, कालीबंगा जो सभ्यता है वो एक नगरीय सभ्यता थी। यहाँ पर बर्तनों के रंग लाल, जिन पर काली और सफ़ेद रंग की रेखाएँ खींची मिली है और यहाँ पर जूते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। एक एक क्वेश्चन में एक एक निचोड़ है, एक एक रामबाण साबित है ये एक एक क्वेश्चन आपके लिए। किसका संबंध आहड़ सभ्यता से रहा? अब देखो आहड़ सभ्यता वाली आ गई ना, आहड़ सभ्यता कहाँ पर है? उदयपुर में। तो वहाँ पर देखो अक्षय कीर्ति व्यास, रतन चंद्र अग्रवाल और एच डी सांकलिया, इन तीनों का संबंध है आहड़ सभ्यता से। किस सभ्यता को धूलकोट व आघाटपुर के नाम से जाना जाता है? इसको जानते हैं आहड़ सभ्यता को। अब देखो आगे ना, अक्षय कीर्ति व्यास ने आहड़ सभ्यता की खोज कब की थी? उन्नीस सौ तिरपन में। कब की थी? अक्षय कीर्ति व्यास ने आहड़ सभ्यता की खोज कभी कब की थी? उन्नीस सौ तिरपन। किस सभ्यता के लोग मृतकों को गहनों व आभूषण के साथ दफनाते थे, जो इनकी मृत्यु के बाद भी जीवन की अवधारणा का समर्थन होने का प्रमाण है, वो है आहड़ सभ्यता के अंदर। ठीक है, भी लोग वहाँ पर क्या है, लोगों को, मृतकों को गहनों जो आभूषण है ना, उसी के साथ दफना देते थे और इस तरह जो कार्यवाही थी वही आहड़ सभ्यता में। अब देखो आहड़ सभ्यता के बारे में पूरी डिटेल। यहाँ पर काले, लाल काले मिट्टी के बर्तन बनाने वाली संस्कृति का प्रमुख केंद्र था। पहली चीज तो ये नोट करना। इसका दूसरा नाम था ताम्रवती नगरी मिलता है, पूछा जा सकता है ताम्रवती नगरी। उत्खनन से प्राप्त ठप्पों से यहाँ पर रंगाई छपाई व्यवसाय की उन्नत होने का अनुमान लगाया जाता है। ठीक है, और यहाँ पर कालीबंगा की तरह मकान बनाने में धूप में सुखाई गई ईंटों व पत्थर का प्रयोग करते थे। ठीक है, कालीबंगा की तरह यहाँ पर आहड़ सभ्यता में। इसके बाद में इस सभ्यता का उत्खनन रतन चंद्र अग्रवाल और एच डी सांकलिया के निर्देशन में इसका उत्खनन कार्य किया गया था। ये क्वेश्चन आते हैं, ध्यान रखना इस तरह। उदयपुर की वह सभ्यता जो आहड़ नदी के किनारे चार हजार वर्ष पुरानी पाषाण धातु युक्त सभ्यता के विशेष के रूप में सामने आई है, वो है आहड़ सभ्यता। यानी कि ये आहड़ नदी के किनारे है और यहाँ पर चार हजार वर्ष पुरानी पाषाण धातु के समय इसके अवशेष सामने आए। वह सभ्यता कौन सी है जिसका राजसमंद जिले के बनास नदी के तट पर उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में बीबी लाल के निर्देशन में उत्खनन किया गया, वो थी गिलुंड। गिलुंड कहाँ पर है? राजसमंद में। ध्यान रखना कहाँ पर है? गिलुंड राजसमंद में है। ये राजसमंद जिले के बनास नदी के तट पर है। उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में ये बीबी लाल के निर्देशन में इसका उत्खनन किया गया। अब देखो गिलुंड सभ्यता के बारे में पूरी जानकारी। यह ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं, जिसका समय 1900 से 17 ईस्वी पूर्व निर्धारित किया गया।
आग में पकी हुई ईंटों के उपयोग मिले यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर पाँच प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले, काले, सादे, पॉलिशदार, भूरे, लाल व काले चित्रित मृद भांडे। उन्नीस सौ अठानवे से 2003 ईस्वी के मध्य पुणे के डॉक्टर वी एस शिंदे ने तथा पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय अमेरिका के प्रोफेसर ग्रेगरी पोसल के निर्देशन में उत्खनन यहाँ पर कार्य किया गया था। ये लाइन आपसे आ सकती है भी, भी पुणे के जो डॉक्टर हैं एस एस शिंदे, उनके द्वारा कौन सा किसका निर्देशन उत्खनन किया गया, तो गिलुंड सभ्यता का। भीलवाड़ा में बागोर सभ्यता किस नदी के किनारे है? तो बागोर सभ्यता है कोठारी नदी के किनारे। उन्नीस सौ सड़सठ से 1970 तक डॉक्टर बी एन मिश्रा ने कोठारी नदी के तट पर किस सभ्यता का उत्खनन कार्य किया? तो वह है बागोर सभ्यता। किसने किया था? बी एन मिश्रा ने। किस सभ्यता के उत्खनन से प्रागैतिहासिक काल की सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए जो 4000 से 5000 ईसा पूर्व के माने जाते हैं? वो है बागोर सभ्यता। कहाँ पर है ये? भीलवाड़ा के अंदर है। इसमें क्या है, जो प्रागैतिहासिक काल की ये सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं, इसमें 4000 से 5000 ईसा पूर्व के ये माने जाते हैं। मध्य पाषाण कालीन सभ्यता का स्थल और लघु पाषाण उपकरण का प्रमुख केंद्र है, जहां कृषि व पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले, तो वो मिले हैं बागोर से। ध्यान रखना, कृषि व पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? बागोर है भीलवाड़ा से। अब अपने पढ़ेंगे सीकर में कांतली नदी के किनारे गणेश्वर सभ्यता के बारे में, ठीक है। कांतली नदी के किनारे है गणेश्वर सभ्यता, उसके बारे में देखो डिटेल। इसका उत्खनन उन्नीस सौ बहत्तर में रतन चंद्र अग्रवाल के निर्देशन में हुआ। याद रखना उन्नीस सौ बहत्तर में। यह अठाईस सौ साल पूर्व की सभ्यता है और इसे ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी और ताम्र संचय की सभ्यता भी कहा जाता है। तो ताम्र संचय इसको बोलते हैं और ताम्रयुगीन की सभ्यता की जननी भी इसको बोलते हैं। फिर देखो गणेश्वर सभ्यता के बारे में, यहाँ से प्राप्त तांबे के उपकरणों के पात्रों में निन्यानवे प्रतिशत यहाँ पर तांबा मिला है। यहाँ से तांबा हड़प्पा व मोहनजोदड़ो को भेजा जाता था और काले व नीले रंग के बर्तन जिन्हें कपिशवर्णी मृद पात्र भी कहते थे। तो ये गणेश्वर सभ्यता की बात है। किस सभ्यता से एक रोमन एम्पोरा सुरापात्रा व एक यूनानी सुराही मिली जो इसके विदेशी व्यापार का केंद्र होने की पुष्टि करता है? वो है भीनमाल जालोर। ध्यान रखना, रोमन एम्पोरा का एक यूनानी सुराही मिली कहाँ पर? भीनमाल है जालोर में। भीनमाल जालोर के सभ्यता का उत्खनन किसके द्वारा करवाया गया? तो ये आर सी अग्रवाल के द्वारा। किसके द्वारा? भीनमाल जालोर के अंदर एक सभ्यता है, उसका उत्खनन किसने करवाया था? आर सी अग्रवाल ने। किस क्षेत्र का नाम श्रीमाल था? तो श्रीमाल किसको बोलते थे? भीनमाल को। इसवाल सभ्यता किस जिले में है जहां से समृद्ध लोहे उद्योग के साक्ष्य मिले हैं? देखो कहां पर है ये? उदयपुर के अंदर। कौन सी? इसवाल सभ्यता, ये उदयपुर के अंदर है और यहाँ से लोहे उद्योग के यहाँ पर साक्ष्य मिले हैं। मत्स्य जनपद की राजधानी बैराट किस जिले में है? तो मत्स्य जनपद की राजधानी थी बैराट, वो जयपुर में है। राजस्थान में किस सभ्यता से मौर्य काल व बौद्ध धर्म के अवशेष प्राप्त हुए? तो ये आपको सभी को पता ही है, तो सरल सही है बैराट से। अब देखो जयपुर में स्थित है बैराट सभ्यता के बारे में। इस सभ्यता की खोज उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस दयाराम बहादुर साहनी ने की थी, ठीक है, उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस में। यहाँ पर उत्खनन कार्य नील रतन बनर्जी और कैलाश नाथ दीक्षित ने किया था बैराट सभ्यता का। बैराट से गोल मंदिर और अशोक का ब्राह्मण शिलालेख प्राप्त हुआ है। तो बैराट से गोल मंदिर कहाँ से मिला है? बैराट सभ्यता से। किस सभ्यता से अशोक का ब्राह्मण शिलालेख अभिलेख प्राप्त हुआ जो अशोक के बौद्ध धर्म का नहीं होने का सबसे पुख्ता परिणाम मानता है? वो मानता है बैराट सभ्यता से। प्राचीन सभ्यताओं के बारे में रंगमहल है हनुमानगढ़ में, ओजियाना है भीलवाड़ा के अंदर, ध्यान रखना ओजियाना सभ्यता है भीलवाड़ा में, नगरी है चित्तौड़गढ़ में, ठीक है, नगरी चित्तौड़गढ़ में, और बरोर सभ्यता है गंगानगर के अंदर। फिर तिलवाड़ा सभ्यता है बाड़मेर में, नगर है टोंक में। ये देखो नगरी तो है चित्तौड़गढ़ में, ठीक है, और नगर कहाँ पर है? नगर है टोंक के अंदर। जोधपुरा जयपुर के अंदर है, और बालाथल कहाँ पर है? उदयपुर के अंदर। ये चीजें साथ साथ में नोट करते आपको जाना है। राजस्थान में आर्य संस्कृति व वैदिक संस्कृति के अवशेष कहाँ से मिले हैं? देखो आर्य संस्कृति और वैदिक जो सभ्यता है वो मिले हैं अनूपगढ़ जो नया जिला बना है, तरखान वाला डेरा चक चौरासी से, यहाँ से आर्य संस्कृति और वैदिक सभ्यता के अवशेष मिले हैं। अनूपगढ़ पहले गंगानगर में आता था, लेकिन अब गंगानगर से ये अलग होकर अनूपगढ़ नया जिला बन गया। अंगुत्तर निकाय में हमें सोलह महाजनपदों की राजधानी ये जानकारी प्राप्त होती है। इनका संबंध किस धर्म से है? तो इनका संबंध है बौद्ध धर्म से। राजस्थान के किस क्षेत्र को शिवी जनपद कहते थे? तो ये चित्तौड़ का जो आसपास का क्षेत्र है उसको बोलते थे शिवी जनपद। अब आगे देखो पिचपन नंबर, तीन सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्व में किस आक्रमण के कारण सुरक्षा और अस्तित्व की रक्षा के लिए पश्चिमोत्तर सीमा से कुछ कबीले मालव, योद्धे और अर्जुन राजस्थान में आकर बसे थे? वो थे सिकंदर। यानी कि किस आक्रमण के कारण? तो सिकंदर आ, आ, सिकंदर के आक्रमण के कारण वो सुरक्षा अस्तित्व की रक्षा के लिए वो क्या कुछ कबीले हैं ना, वो योध्या क्षेत्र, गंगानगर, मानगढ़ और अर्जुन अर्जुनायन वाला क्षेत्र वहां पर राजस्थान में आकर बसे थे। आर्य जैन के रूप में मत्स्य जाति यानी कि मत्स्य जनपद का उल्लेख सर्वप्रथम किसको मिलता है? तो ये शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। मत्स्य जनपद की राजधानी नहीं मिलती है तो ये अंगुत्तर निकाय में। किसमें? अंगुत्तर निकाय में। फिर मत्स्य जनपद के बारे में देखो, महाभारत काल में मत्स्य जनपद के राजा विराट ने विराट नगर को अपनी राजधानी बनाई। विराट की पुत्री उत्तरा का विवाह अर्जुन के पुत्र अभिमन्यु के साथ हुआ, ठीक है। अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित कालांतर में पा, पांडवों के राज्य का उत्तराधिकारी भी बना था और मत्स्य प्रदेश में जयपुर, अलवर, धौलपुर, करौली, भरतपुर के कुछ भाग इसके अंदर शामिल होते हैं।
इसके अलावा मत्स्य प्रदेश का विस्तार दक्षिण में चंबल की पहाड़ियों तक और पश्चिम में पंजाब में सरस्वती नदी के जंगलों तक ये फैला हुआ था। कौन सा? मत्स्य प्रदेश। राजस्थान के किस प्रदेश में सालव जाति रहती थी जिसके बीच अस्पष्ट सीमा को लेकर मत्स्य जनपद से संघर्ष होता रहता था? तो वो था अलवर के अंदर। ये चीजें याद करनी है, साथ साथ में जनपद चल रहे हैं। किस महाजन महाजनपद ने मत्स्य जनपद पर आक्रमण करके उसे अपने क्षेत्र में शामिल कर लिया था, लेकिन वह अधिक समय तक इसके अधिकार में नहीं रह सका, वो था चेदी। ध्यान रखना, चेदी एक जनपद था, ध्यान रखना, ठीक है, एक महाजनपद था चेदी भी। उस जनपद पर, मत्स्य जनपद पर आक्रमण करके उसे अपने क्षेत्र में शामिल कर लिया, लेकिन वह अधिक समय तक अधिकार में नहीं रह सका चेदी। मत्स्य जनपद को अंतिम रूप से किसने अपने साम्राज्य में शामिल कर लिया था? तो ये किया था मगध। किसने? मगध ने अपने अंदर इसको साम्राज्य स्थापित कर लिया था। डॉक्टर गौरीशंकर, हीराचंद ओझा और सीवी वैद्य ने राजपूतों को किसकी संतान माना? तो वैदिक आर्यों की संतान माना है। ध्यान रखना किसको? डॉक्टर गौरीशंकर, हीराचंद ओझा और सीवी वैद्य ने राजपूतों को वैदिक आर्यों की संतान माना। पृथ्वीराज रासो के ग्रंथ के लेकर चंद्रबरदाई के अनुसार अग्निकुंड से किस जाति की उत्पत्ति नहीं मानी जाती? तो वो राठौड़ों की। किसकी नहीं मानी जाती? राठौड़ों की। किस इतिहासकार ने गुहिल राजपूतों की उत्पत्ति नागर ब्राह्मण से बताई है? किस इतिहासकार ने? तो डी आर भंडारकर ने। किसने? डी आर भंडारकर ने गुहिल राजपूतों की उत्पत्ति नागर ब्राह्मण से बताई है। किस इतिहासकार ने बिजोलिया शिलालेख में वासुदेव चौहान के उत्तराधिकारी सामंत को वत्स गोत्र के ब्राह्मण बताया? तो ये बताया है डॉक्टर दशरथ शर्मा ने। किसने? वह डॉक्टर दशरथ शर्मा। किस इतिहासकार ने बिजोलिया शिलालेख में राजपूतों के ब्राह्मण वंशी होने के साक्ष्य माना? तो वो डी आर भंडारकर। ठीक है, बिजोलिया शिलालेख में डी आर भंडारकर भंडारकर ने बिजोलिया शिलालेख के अंदर राजपूतों के ब्राह्मण वंशी होने के साक्ष्य माना है। किस इतिहासकार ने मेवाड़ के गुहिलोतों को नागर जाति के ब्राह्मण गुहदेत का वंशज बताया? तो ये किसने? ये बताया है गोपीनाथ शर्मा ने। किसने? गोपीनाथ शर्मा में। अब देखो, आपको जैसे ये चीजें याद नहीं रहती तो आपको कुछ ये दो चार ही ज्यादा है, वो आपको एक पार एक तरफ नहीं, आप नोट में लिख सकते हो अपने, तो आप एक दो बार पढ़ोगे तो आपके याद है हो जाएंगे। गुहिल वंश के शासकों ने किस क्षेत्र में राज किया था? तो ये किया था मेवाड़ के अंदर। गुहिल वंश को ईरान के शासक नौसेका से नौसेका से संबंधित किसने माना? तो ये अबुल फजल ने। ध्यान रखना, गुहिल वंश को ईरान के शासक नौसेका के संबंधित किसने माना? अबुल फजल ने। अब देखो, हमने सभ्यता के बारे में पढ़ लिया और जनपद के बारे में पढ़ लिया, अब अपनी आ जाती है इतिहास, यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। तो अपने पढ़ेंगे मेवाड़ राजवंश से ये स्टार्ट हो चुका है, तो यहाँ से स्टार्ट करने जा रहे हैं। गुहिल वंश की उत्पत्ति से संबंधित कर्नल जेम्स टॉड ने इन्हें वलभी के शासकों से संबंधित माना है। कर्नल जेम्स टॉड ने। नैणसी व गोपीनाथ शर्मा इन्हें ब्राह्मण होने का मत प्रतिपादित करते हैं। गौरीशंकर हीराचंद ओझा के अनुसार पाँच सौ छियासठ ईस्वी में गुहिल शासन स्थापित किया, यानी कि पाँच सौ छियासठ ईस्वी के अंदर गुहिल शासन की स्थापना हुई थी।
गुहिल के बाद मेवाड़ के प्रतापी शासक कौन बने थे? बप्पा रावल। कौन बने थे? गुहिल के बाद मेवाड़ के जो प्रतापी शासक बने थे बप्पा रावल। बप्पा रावल ने सात सौ चौंतीस में चित्तौड़ शासक मान मोरी को परास्त अधिकार किया। इसकी जान, जानकारी मिलती है राज प्रशस्ति से। कहाँ से मिलती है? राज प्रशस्ति से। बप्पा रावल ने मेवाड़ की राजधानी किसे बनाया था? तो बप्पा रावल ने राजधानी बनाई थी किसको? नागदा को। किसको? नागदा। कैलाशपुरी में एक लिंगजी यानी कि लकुलिश मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो बप्पा रावल ने। यानी कि कैलाशपुरी में एक लिंगनाथ यानी कि लकुलिश मंदिर का निर्माण कहाँ पर करवाया था? उदयपुर में बप्पा रावल ने। गौरी शंकर हीराचंद ओझा के अनुसार बप्पा रावल का वास्तविक नाम क्या था? कालभोज। किसके नाम से जानते थे? कालभोज। बाच घोष क्या है? बाच घोष यह है बुद्ध चरित्र द्वारा लिखित एक पुस्तक है जिसको बाच घोष बोलते हैं। किस इतिहासकार के अनुसार बप्पा किसी राजा का नाम नहीं अपितु एक खिताब था? तो ये किसने कहा? श्यामल दास ने। श्यामल दास इतिहासकार थे, उन्होंने कहा कि बप्पा किसी का, किसी राजा का नाम नहीं था बल्कि एक खिताब को बोलते थे। बप्पा रावल की तुलना चार्ल्स मार्टल यानी कि फ्रांसीसी सेनापति जिसने यूरोप में सर्व सर्वप्रथम मुसलमानों को परास्त किया था उससे करते हैं। तो ये किससे कौन करता है इसकी तुलना? सीवी वैद्य। कौन करता है? सीवी वैद्य। मेवाड़ के शासकों के शासनकाल के बारे में सही क्रम बताइए। तो यहाँ पे देखो काल के बारे में बताना है, मेवाड़ के शासकों के शासनकाल के बारे में सही क्रम देखो, जैतर सिंह, तेज सिंह, रतन सिंह। अब इनका देखो जितने भी शासक है ना उनका क्रम वाइज आप क्रम ध्यान रखा करो, क्योंकि एग्जाम में मैं देने देखा था लगभग क्रम एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं भी इसके बाद कौन सा शासक वहां पर है गद्दी के ऊपर बैठा था। तो जैतर सिंह व इल्तुतमिश के बीच में भूताला का युद्ध कब हुआ? 1227 के अंदर हुआ था, ठीक है। तो माड़ मेवाड़ के शासक थे सबसे पहले जैतर सिंह, उसके बाद में तेज सिंह, फिर है रतन सिंह। भूताला के युद्ध की जानकारी जय सिंह सूरी के किस ग्रंथ से मिलती है? तो ये किस ग्रंथ से मिलती है? हमीर मदमर्दन से। कहाँ से? जय सूरी, जय सिंह सूरी का ग्रंथ है हमीर मदमर्दन, वहां से भूताला के युद्ध की जानकारी मिलती है। गौरी शंकर हीराचंद ओझा ने किस मेवाड़ शासक दिल्ली के गुलाम वंशों के सुल्तानों के समय का प्रतापी शासक माना है और जिसकी वीरता की प्रशंसा उसके विरोधियों ने की, वो की थी जैतर सिंह ने। हमीर मदमर्दन में इल्तुतमिश को कहा गया है, क्या कहा गया है? हमीर ही किसको कहा गया है। रावल शाखा का अंतिम मेवाड़ शासक कौन था? रावल रतन सिंह, ठीक है। रावल है रतन सिंह जो सबसे पहले आपको पता है तेरह सौ तीन के अंदर हुआ था ना, चित्तौड़ का प्रथम शाखा तेरह सौ तीन में रावल रतन सिंह के समय रावल शाखा की अंतिम शासक था। जैतर सिंह का मेवाड़ शासक के रूप में शासनकाल था तो 1213 से लेकर बारह बारह सौ तिरपन तक। कब से था?
जैत्र सिंह का 1213 से लेकर बारह सौ तिरपन तक है और चित्तौड़गढ़ दुर्ग का प्रथम शाखा हुआ था तेरह सौ तीन में। आज अपने यहीं तक बात करेंगे छियासी क्वेश्चनों तक है, क्योंकि आगे हिस्ट्री आपको पता है इतिहास मेवाड़ बहुत ज़्यादा लंबा है, तो अपने धीरे धीरे छोटे छोटे पार्टों में पढ़ेंगे ताकि आपको एकदम बढ़िया तरीके से याद है होते रहेंगे। इसीलिए मैं छोटे छोटे पार्टों में आपको ये धीरे धीरे इसका रिवाइज करवाऊंगा ताकि आपको धीरे धीरे आपको ये रिवाइज है होता जाएगा। अब अपने टारगेट यही है, बस जो आपने अपने पढ़ दिया वो अपने अच्छी तरह दिमाग में सेट हो जाना चाहिए। वैसे नहीं है जैसे अपने फटाफट बस अपने निकाल दो, ये नहीं है, जो आपने पढ़ा है वो आपको अच्छी तरह से याद है होना चाहिए। इसलिए मैंने आपको धीरे धीरे ये पार्टों में रिवाइज आपको मैं करवाता रहूँगा। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करते रहना और आपके जितने भी दोस्त हैं, जो फ्रेंड है आपके, उनमें आप वीडियो को ये शेयर किया करो, क्योंकि ये आप ये क्लास है ना, ये सभी के लिए रामबाण है साबित होगी, क्योंकि प्रत्येक एग्जाम के लिए ये क्लास ज़रूरी है। क्योंकि राजस्थान अध्ययन में अगर क्वेश्चन आएगा ना तो यहीं से क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।